मित्रों जय सिया राम। मित्रों, Hindu Jeevan Gyan चैनल में बहुत कर ली हम लोगों ने इधर उधर की बातें, बहुत ज्ञान की बातें कर ली, बहुत सारे ग्रहों की बातें कर ली। आज चलिए कुछ प्रेम की बातें करते हैं। देखिए, मेरा गला बहुत अच्छा तो नहीं है, मैं bhajan बहुत अच्छा तो नहीं गाता हूँ, फिर भी कोशिश करूँगा कि आपको एंटरटेन कर सकूँ। मित्रों, आपको पता है कि वृंदावन में निधिवन में कृष्ण भगवान रासलीला रचाते थे, ब्रज की सारी गोपियाँ जाती थी और निधिवन इनफैक्ट आज भी है और आज भी भगवान रास रचाते हैं वहाँ। शाम में किसी का जाना वहाँ वर्जित है। लेकिन यह बात हम लोग कर रहे हैं द्वापर की, जब भगवान रास रचाया करते थे गोपियों के साथ, तो bholenath जो हैं वो देखकर बहुत प्रभावित भी होते थे और उनको भी लगता था कि कभी सरकार के रास में हम भी जाएं। तो बहुत प्यारा सा प्रसंग है, bholenath पार्वती जी से कहते हैं कि मुझे भी ले चलो रास में, मैं भी देखना चाहता हूँ कि कैसा रास होता है। तो इसको बहुत बढ़िया किसी bhajan गाने वाले ने गाया है कि ek din wo bhole bhandari, ek din wo bhole bhandari बन के ब्रज की नारी बरज में आ गए हैं। पार्वती भी मना के हारी, ना माने त्रिपुरारी ब्रज में आ गए हैं। पार्वती जी ने बहुत समझाया कि नहीं स्वामी आप मत चलिए वहाँ, लेकिन फिर भी वो नहीं माने, ब्रज में आ ही गए। अब इसका प्रसंग है कि bholenath पार्वती जी से कहते हैं, पार्वती से बोले मैं भी चलूँगा तेरे संग में, राधा संग श्याम नाचे मैं भी नाचूंगा तेरे संग में, रास रचेगा ब्रज में भारी, हमें दिखाओ प्यारी ब्रज में आ गए हैं। तो मित्रों, पार्वती जी को बोले कि मुझे भी ब्रज में ले चलो, बहुत भारी रास वहाँ होगा, मुझे भी देखना है। आप मेरे गले पे ना जाइएगा, आप मेरे गाने के उस पर मत जाइएगा, बस प्रेम को देखिएगा और प्रेम में डूबिएगा। और अगर प्रेम आप तक पहुँचता है, आपके हृदय तक पहुँचता है, तो प्यार दीजिएगा। तो पार्वती जी कहती हैं कि ओ मोरे भोले स्वामी, कैसे ले जाऊं अपने संग में, मोहन के सिवा वहाँ कोई पुरुष ना जाए रास में, हंसी करेंगी ब्रज की नारी, मानो बात हमारी ब्रज में आ गए हैं। समझ तो रही होंगे आप। पार्वती जी बहुत मनाती हैं कि नहीं मत जाइए, शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी, वहाँ से कृष्ण ही एक पुरुष रहते हैं, बाकी सब स्त्रियाँ रहती हैं। तो bholenath को भी लगता है कि हाँ ये बात तो सही है कि वहाँ सारी स्त्रियाँ रहती हैं और एक पुरुष रहते हैं। तो bholenath फिर भी जिद नहीं छोड़ते और कहते हैं पार्वती जी से, ऐसा बना दो मोहे कोई न जाने इस राज को, इस राज को, मैं हूँ सहेली तेरी, ऐसा बताना ब्रजराज को। बना के जूड़ा पहन के सारी, चाल चले मतवारी ब्रज में आ गए हैं। तो पार्वती जी अंत में उनको जूड़ा बना देती हैं, साड़ी पहना देती हैं और लेके चली आती हैं रास में। और जब आती हैं रास में लेके, तब क्या होता है कि कृष्ण भगवान वहाँ सब कुछ देख रहे होते हैं और देखते हैं तो उनको सारी बात समझ में तो आ ही जाती है। फिर भी पार्वती जी को एक अंतिम कोशिश करती हैं उनको मनाने की, तो कहती हैं कि हंस के सती ने कहा बलि बलि जाऊं इस रूप पे, एक दिन तुम्हारे लिए आए मुरारी इसी रूप में। जब अमृत और विष का बंटवारा हो रहा था, एक दिन तुम्हारे लिए आए मुरारी इस रूप में, मोहिनी रूप बनाया मुरारी, अब की तुम्हारी बारी गोकुल में आ गए हैं, गोकुल में आ गए हैं। अब जब वो रास के स्थान पे पहुंच जाते हैं तो कृष्ण भगवान को सब कुछ पता लग जाता है। तो अब आगे का प्रसंग सुनिए, बहुत प्रेम से सुनिएगा मित्रों, बहुत प्रेम से सुनिएगा, आपका प्रेम कृष्ण भगवान तक पहुंचे, मेरी यही आशा है। देखा मोहन ने समझ गए वो सब बात रे, सब बात रे। अब करते क्या है कि वो पहले गिनती करते थे, दाहिने से बाएं गिनते थे। तो शंकर भगवान स्त्री रूप में जाके सोचे कि सबसे बाएं जाके खड़ा हो जाता हूँ, क्योंकि गिनती तो शुरू इधर से होगी। तो भगवान कहते हैं, कृष्ण भगवान हंसते हैं और कहते हैं कि आज मैं उल्टे साइड से गिनूंगा जिधर शंकर भगवान खड़े थे। बड़ी शर्मिंदगी उनको होती है। देखिए आगे क्या होता है। देखा मोहन ने समझ गए वो सब बात रे, ऐसी बजाई बंसी सुध बुध भूले bholenath रे। सर से खिसक गई जब सारी, मुस्काए गिरधारी बरज में आ गए हैं। अब देखिए वृंदावन में गोपेश्वर के नाम से प्रभु मशहूर हैं और प्रभु का बहुत बड़ा स्थान है bholenath का। तो ये गोपेश्वर नाम कैसे पड़ा? चूँकि वो गोपी बनकर गए थे। दीन दयालो तेरा तब से गोपेश्वर हुआ नाम रे, ओ मेरे bhole baba वृंदावन बना तेरा धाम रे। हम और आप भक्त कहे सुनियो त्रिपुरारी, रखियो लाज हमारी बरज में आ गए हैं। मित्रों बहुत प्यार से सुनिएगा इसको, बहुत आनंद लीजिएगा और आशा करता हूँ आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। जय सिया राम।